गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, तो आप सबको बता दें कि GNDU hostel admission for session 2023-2024 open हो गई हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि स्टार्टिंग डेट क्या है और लास्ट डेट क्या है और आप एप्लीकेशन फॉर्म कैसे सबमिट करवा सकते हैं ऑनलाइन। तो सारा कुछ आपको डिटेल में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। सबसे पहले आपने क्रोम ब्राउज़र में जाके गूगल में जाके सर्च करना है GNDU Admission. जैसे आप सर्च करोगे तो आपके सामने जो फर्स्ट साइट ओपन हो जाएगी GNDU admissions dot O R G, जहाँ GNDU Admission लिखा है वहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी स्क्रीन पे फाइनल एडमिशन वाला पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपने थोड़ा सा नीचे जाना है, स्क्रॉल करना है। उसके बाद ब्लू लाइन पे सेकंड नंबर पे लिखा हुआ है हॉस्टल एडमिशन पोर्टल 2023-2024। तो थोड़ा सा आपने नीचे जाना, स्क्रॉल करना है, क्लिक टू प्रोसीड जहाँ लिखा है वहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद आप फाइनल हॉस्टल एडमिशन वाले पेज पे पहुँच जाओगे। तो आपने थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। तो सबसे पहले आपने एडमिशन फॉर्म जहाँ लिखा है वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप न्यू स्टूडेंट हो तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है, न्यू स्टूडेंट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन हॉस्टल एडमिशन फॉर्म जो न्यू स्टूडेंट्स हैं सेशन 2023-2024 के लिए जिन्होंने अप्लाई करना है वो 5/7/2023 11 बजे के बाद अप्लाई कर सकते हो। लिंक एक्टिवेट हो जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का। उसके बाद बैक चलते हैं यहाँ से। उसके बाद सेकंड नंबर है रिटर्निंग स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हमने क्लिक कर देते हैं। उसके बाद जो स्टूडेंट्स प्रीवियस ईयर के हैं जिन्होंने रिटर्न करना है, जो उनकी स्टार्टिंग डेट है वो है 23/6/2023 11 बजे के बाद, वो अपना अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से बैक चलते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे है गाइडलाइंस, तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद फर्स्ट ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है एडमिशन शेड्यूल। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पीडीएफ आ जाएगा डाउनलोड करने के लिए। तो आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है और पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। और जैसे ही पीडीएफ डाउनलोड होगा फिर आप किसी भी ऐप के थ्रू उसे खोल सकते हैं। तो हम ये आपको ओपन करके दिखाते हैं। और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं GNDU का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है hostel admission schedule for session 2023-2024 के लिए। तो सबसे फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में जो रिटर्निंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए है, और जो थर्ड नंबर पे है वो न्यू स्टूडेंट्स के लिए हैं। तो न्यू स्टूडेंट्स की बात करते हैं हम। तो थर्ड नंबर पर फॉर न्यू स्टूडेंट्स, तो जो उनकी ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट है वो है 5/7/2023। तो 5/7/2023 के बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो हॉस्टल एडमिशन के लिए। उसके बाद एप्लीकेशन वेरिफिकेशन एंड जो फाइनल लिस्ट है वो जारी होगी 15/7/2023 को। उसके बाद fees deposit and hostel allocation जो है वो है 18/7/2023 से 21/7/2023 तक। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको बताया गया जो हॉस्टल रूल्स हैं फॉर सेशन 2023-2024 के लिए वो सेम है जो सेशन 2022-2023 के लिए थे, वो आपको हम बता देंगे कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, अगर आपने ये पढ़नी है तो आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ से बैक चलते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे लिखा है Hostel Rules, तो सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा पीडीएफ डाउनलोड करने का, तो आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है। और जैसे ही ये डाउनलोड होगा उसके बाद आप किसी भी ऐप के थ्रू इसे खोल सकते हैं। तो ये हम आपको ओपन करके दिखाते हैं और ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। General rules for hostel admission 2022-2023 और सेशन 2023-2024 के लिए भी ये सेम ही है, तो इनमें कोई चेंजेस नहीं है। तो आपने ये रूल ज़रूर पढ़ लेने हैं हॉस्टल में एडमिशन लेने से पहले। और जो बॉयज़ हैं और जो गर्ल्स हॉस्टल है दोनों के रूल्स इसमें आपको बताए गए हैं। सिंपली आपको बताया गया है कि अगर आपका घर 40 किलोमीटर के अंदर है तो आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा, अगर आपका घर 40 किलोमीटर के दूर है तो पूरे पूरे चांसेस हैं आपको हॉस्टल मिलने के। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाना, आपने स्क्रॉल करना है। तो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बातें कुछ हम आपको बता देते हैं, बाकी आप ये पीडीएफ पूरा डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा नीचे चलें तो सारा कुछ आपको बताया गया है इसमें। और ये आप देख सकते हैं जो फीस है, जो चार्जेस हैं, तो यहाँ पर दिए गए हैं ओल्ड स्टूडेंट्स के। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यू स्टूडेंट्स के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं एनुअल चार्जेस जो हैं वो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो वीडियो एकदम स्लो है, अगर आपने स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नहीं तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके भी पढ़ सकते हैं। रेंट जो है वो है 4500 शेयरिंग बेसिस पे और 6000 सिंगल। वाटर 600, इलेक्ट्रिसिटी 5500, तो इस हिसाब से है, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। Common room, admission fees, medical, hostel welfare fund, fan charges, तो ये सभी चार्जेस लगेंगे। और जो टोटल है फॉर शेयरिंग बेसिस वो है 19,550 रुपीज़ और जो टोटल है फॉर सिंगल बेसिस वो है 21,050 रुपीज़। और मोटरसाइकिल या फिर स्कूटर पार्किंग चार्जेस जो होंगे वो 500 होंगे जो एक्स्ट्रा लगेंगे। और सिक्योरिटी, मैस सिक्योरिटी 6000। उसके बाद नीचे चलते हैं तो ये कुछ रूल्स हैं, आप ज़रूर पढ़ लें। ये पीडीएफ डाउनलोड करके हमने आपको बता दिया कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ये special rules for girls hostel हैं, ये भी आप पढ़ सकते हैं।
उसके बाद नीचे इनकी टाइमिंग बताई गई है हॉस्टल की, 9:30 पीएम के अंदर अंदर आप हॉस्टल में होंगे तो कोई फ़ाइन नहीं है। 9:30 PM to 10 PM 50 rupees fine, 10 PM to 10:30 PM 100 rupees fine, after 10:30 PM
Five hundred rupees fine.
और आपके पेरेंट्स को भी इन्फॉर्म किया जाएगा लेट एंट्री के बारे में। तो ये आप सारा कुछ ज़रूर पढ़ लें हॉस्टल एडमिशन लेने से पहले। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए हैं, dean, student welfare, warden, boys hostel 1 2 3, उसके बाद warden girls hostel 1 2 3 4, security officer, उसके बाद रीजनल कैंपस Jalandhar के और रीजनल कैंपस Gurdaspur के भी कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। उसके बाद आपने यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद आप फिर इसी पेज पे पहुँच जाओगे तो आपने नीचे जाना, स्क्रॉल करना है थोड़ा सा, और यहाँ पर आपको बताया गया है जो हॉस्टल्स हैं वो टोटल 7 हैं। 3 हॉस्टल जो हैं वो बॉयज़ के हैं और जो 4 हॉस्टल हैं वो गर्ल्स के हैं। अगर आपने किसी भी हॉस्टल के बारे में जानना है तो सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे हम फर्स्ट हॉस्टल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सारा कुछ पता लग जाएगा कि कितनी कैपेसिटी है, कितने रूम्स हैं, मेस के बारे में, वाटर कूलर, सारा कुछ, canteen, common room facility, reading hall, indoor outdoor games, guest room, water supply, सारा कुछ आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपने ऊपर जाना है। उसके बाद जहाँ पर लिखा है गाइडलाइंस, वहाँ पे आपने क्लिक करना है। उसके बाद थर्ड नंबर पे है फॉर्म फिलिंग स्टेप्स, तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है। तो ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पर आपको स्टेप्स बताए गए हैं कि आपने कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने जो आपकी स्टूडेंट आईडी और पासवर्ड है उससे लॉगिन करना है। उसके बाद हॉस्टल फॉर्म एक्टिव हो जाएगा, जो डेट आपने देखी होगी पीछे नोटिफिकेशन में, उस तरीके से हॉस्टल फॉर्म एक्टिवेट हो जाएगा। तो आपने हॉस्टल फॉर्म फिल करना है। उसके बाद लॉक एंड सेव कर देना है, उस बटन पे क्लिक कर देना है। जो आपने इन्फॉर्मेशन फिल करनी है वो आपने ध्यान से करेक्ट इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। उसके बाद जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो वेरिफिकेशन के लिए चले जाएगा। उसके बाद जब वो वेरीफाइड हो जाएगा उसके बाद फ़ीस लिंक एक्टिव हो जाएगा। फिर आपने फ़ीस सबमिट करनी है ऑनलाइन या बैंक चालान के थ्रू। उसके बाद जो फ़ीस स्लिप होगी वो आपने प्रिंट करवा लेनी है। जैसे ही आप प्रिंट कराओगे तो आपने फ़ीस स्लिप जो प्रिंट कराई है वो एप्लीकेशन फॉर्म जो प्रिंट करवा लेना है, उसकी जो हार्ड कॉपी है वो आपने सबमिट करनी है हॉस्टल ऑफिस में। तो उसके बाद आपको हॉस्टल मिल जाएगा। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं। तो इस तरीके से आप हॉस्टल एडमिशन ले सकते हैं सेशन 2023-2024 में। और GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी, तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you.